हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, जिसके स्टार्टिंग में शाउदी अपनी मॉम से बात करते हुए दिखाई जाती है। उसकी मॉम पूछी होती है कि तुम चाइना में आके बिल्कुल ठीक हो ना? तो वो बता रही होती है कि जी मॉम मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और मॉम उसकी पूछती है कि तुम किसके साथ रह रही हो? तो बताती है कि मैं नेबर के साथ घर शेयर कर रही हूँ। तो उसकी मॉम कहती है कि वो नेबर लड़की होगी ना जरूर। शाउदी अपनी मॉम की ये बात सुनने के बाद कहती है कि हाँ हाँ मॉम वो लड़की ही है। तो उसकी मॉम ये बात सुनकर कहने लगती है कि चलो वो लड़की है, फिर भी तुम्हें अपनी चीजों का ख्याल रखना चाहिए, जैसे तुम्हारी एक आदत है अपनी चीजों को वॉशरूम में छोड़ने की। ये बात सुनकर तो शादी को याद आ जाता है कि वॉशरूम में तो मेरी ब्रा रह गई और ऊपर से यूहांग वॉशरूम में शॉवर लेने के लिए गया हुआ है। ये सोचकर अपनी मॉम को जल्दी से बाइक कहकर वॉशरूम की तरफ भागती है और बाहर जाकर खड़े होकर कहने लगती है कि शायद उसने मेरी चीज ना देखी हो, पर अंदर तो यूहांग पहले से उसकी वो चीज देख चुका था। यूहांग इतने ज्यादा गौर से देख रहा होता है क्योंकि उसने वो चीज पहले कभी नहीं देखी थी और ज्यादा गौर से देखने पर उसको पता लग जाता है कि वो शादी की है। ये देखने के बाद वो शादी को देने के लिए खुद ही आ जाता है और शादी उससे जल्दी से पकड़ लेते हुए कहने लगती है कि सॉरी, आइंदा मैं कभी भी अपनी पर्सनल चीजों को ऐसे नहीं छोड़ूंगी। पर यूहांग उसे कहने लगता है कि तुम्हें इस तरह किसी भी चीज को नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि यहाँ पर काफी ज्यादा बैक्टीरिया वगैरह भी होते हैं और इससे तुम्हें भी कोई डिजीज भी हो सकती है। शादी कहने लगती है कि हाँ ठीक है मैं समझ गई। और फिर यूहांग कहता है कि तुम्हें इसको धो के रात में ही लटका देना चाहिए और सुबह होते साथ ही इसको उतार लेना चाहिए और ये अपने रूम की बालकनी में ही किया करो। ये कहते हुए रूम में जाने लगता है और वैसे ही हैंगर भी बाहर फेंक कर रूम को लॉक कर लेता है। ये देखकर शादी हंसने लगते कहने लगती है कि ये काम तो मुझे करना चाहिए था, ये कितना शर्मा रहा है। और यूं रूम में जाकर बुक को पढ़ने लगता है और बुक में भी उसको सिर्फ शादी ही नजर आ रही होती है। ये देखकर बुक को दूर फेंकते हुए खुद एक जगह पर बैठ जाता है, पर जब पानी पीने लगता है उसमें भी उसको सिर्फ शादी ही नजर आ रही होती है। ये सब करने के बाद यूहैंग सोचा होता है कि मुझे तो अब डॉक्टर से चेक करवाना चाहिए, पता नहीं मुझे क्या हो गया है, लगता है मेरी आंखें खराब हो चुकी हैं। और जैसे ही नेक्स्ट डे यूहैंग अपने रूम से बाहर आता है तो शादी ने एक कारपेट के पीस की तरह उसके रूम के बाहर एक चीज रखी होती है। वो इस चीज को देखकर अपने रूम से दूर करने लगता है और जैसे ही आगे की तरफ देखता है शादी के रूम के बाहर भी वैसी एक चीज पड़ी होती है, वो पिंक कलर में होती है। जब यूहैंग ये देखता है तो उसको दोबारा से उसकी जगह पर रखने लगता है क्योंकि शादी ने भी अपने पास वही सेम चीज रखी हुई थी और सेट वगैरह करने के बाद वहाँ से चला जाता है। सुबह में जब जॉगिंग कर रहा होता है तभी उसके पास सुनियान आ जाती है और सुनियान आकर पूछने लगती है कि क्या तुम्हें अपनी टीम के लिए स्पॉन्सर मिल चुका है। यूहैंग कहने लगता है कि तुम्हें इससे कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि वो मेरी टीम है। वो कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें बता देती हूँ ना तुम्हें किस आदमी से स्पॉन्सर मिल सकता है। यूहैंग कहने लगता है कि अपने काम से काम रखो। ये कहते हुए वहाँ से जाने लगता है, पर सुनियान रोकते हुए कहने लगती है कि मुझे पता है कि तुम अपने फैमिली के मिसिंग लोगों को काफी टाइम से ढूंढ रहे हो। ये बात सुनकर यूहैंग वहीं पर रुक जाता है और कहने लगता है कि तुम्हें इससे कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए। और मुरैन दिखाया जाता है जो हाउ के साथ बैठा होता है। हाउ के साथ उसने काफी टाइम से आई कांटेक्ट किया होता है। हाउ कहने लगती है कि तुमने कितने टाइम मुझे इस तरह घूरना है, अब काम बताओ तुमने मुझसे क्या काम लेना है। मुरैन कहने लगता है कि मुझे शादी चाहिए, वो मेरे घर में क्यों नहीं शिफ्ट होती, उस आदमी के घर पर क्यों शिफ्ट है। मैं सोच रहा हूँ कि मैं उसको एक घर ले देता हूँ जहाँ पर वो आराम से रह सकती है। हाउ कहते है कि मैं भी तुम्हारी ये विश पूरी कर सकती हूँ, पर तुम्हें पहले अपने करियर पर फोकस करना चाहिए। मुरैन कहने लगता है कि जब मैं उन्हें कहता हूँ कि ना मुझे ड्रामास में काम करना है तो वो मुझे ड्रामा नहीं देते, कमर्शियल्स में काम दे देते हैं, मुझे वो नहीं करना पसंद ना।
मैं क्या करूँ, मेरा करियर भाड़ में जाए, बस मुझे शादी चाहिए, मुझे नहीं पता जहाँ से मर्जी मुझे शादी ला कर दो। और हमें यू हैंग की पहले वाली टीम दिखाई जाती है जहाँ का विजहन उनका लीडर बन चुका था और वो उनको कहने लगता है कि तुम लोग को फिक्र करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसके मेंबर्स उसे बताने लगते हैं कि जो यू हैंग टीम बना रहा है ना उसकी पॉपुलैरिटी काफी ऊपर जा रही है और वो काफी फेमस हो रहे हैं, मुझे लगता है कि वो हमें क्रॉस ना कर जाए। तो वो कहता है कि उसका रैंक तो अभी इतना ज्यादा नहीं है ना, और रैंक ज्यादा करने के लिए उसको काफी ज्यादा स्ट्रगल करनी होगी जिसकी वजह से उसको काफी टाइम लग सकता है और अगर उसने ऐसा ना किया तो वो चैंपियनशिप में नहीं जा सकता। और फिर हमें यू हैंग की टीम दिखाई जाती है जो यू हैंग ने अभी अभी बनाई थी। यू हैंग पहले उसे अपने बारे में बताता और कहता है कि मैं तुम लोगों का लीडर हूँ और कैप्टन बनूंगा और मेरा गेमिंग नेम विजलू है। जब ये सब यू हैंग बता देता है तो लियू यान खड़ा होकर कहने लगता है कि अब सब तुम लोग की इंट्रोडक्शन की बारी है, पहले मैं अपना करवा देता हूँ। जब यहाँ पर यू हैंग ना हुआ करेगा तो तुम लोग मेरे पास आकर कुछ भी पूछ सकते हो बगैर किसी शर्माने के, मैं तुम लोग के सारे मसले सॉल्व कर दूंगा। और फिर आहिस्ता से कहने लगता है कि जब जब यू हैंग यहाँ नहीं होगा मैं तुम लोग का बॉस भी हूँ। ये सुनकर सब उसके लिए क्लैप करने लगते हैं और फिर सब बारी बारी अपना इंट्रोडक्शन करवाने लगते हैं। उन सब के इंट्रोडक्शन के बाद यू हैंग कहने लगता है कि तुम लोग को यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए एक पार्टी भी दी जाएगी और सेलिब्रेशन में ये होगा कि जो तुम लोग की गेम में अपग्रेड वगैरह रह गई है ना वो सब मेरी तरफ से होगा। ये सुनकर तो सब और भी ज्यादा खुश हो जाते हैं। ये सुनकर लियू यान कहने लगता है कि यू हैंग मेरे बारे में क्या ख्याल है। यू हैंग कहता है कि इस बारे में, तो वो कहता है कि मेरी गेम के बारे में भी तो कुछ सोचो ना। इतने में यू हैंग को एक अननोन नंबर से कॉल आ जाती है। उसकी कॉल को अटेंड करता है तो पूछता है कि तुम कौन हो। वो कह रहा होता है कि मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, तुम चाहते हो ना कि तुम अपने गुमे हुए लोगों को ढूंढ सको, तो मैं तुम्हें एक एड्रेस बता रहा हूँ, तुम उस जगह पर आ जाना। लियू यान भी यू हांग के पीछे पीछे होता है क्योंकि वो यू हांग को परेशान देख रहा था और पूछने लगते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, आपको किसकी कॉल आई थी। यू हैंग कहता है कि मैं तुम्हें एक नंबर देता हूँ, इस नंबर के बारे में तुमने पता लगवाना है और कहता है कि उसने मुझे एक जगह पे बुलाया है तो मैं जा रहा हूँ। लियू यान रोकने लगता है, कहने लगता है कि मैं भी आपके साथ जाऊंगा, आप अकेले मत जाओ। पर यू हैंग नहीं सुनता, कहने लगता है कि नहीं मैं अकेला ही चला जाऊंगा। ये कहते हुए वहाँ से चला जाता है। और शादी दिखाई जाती है जो मुरान के साथ होती है, वो एक जगह पर उसके साथ बैठकर नूडल्स खा रही होती है। मुरान बातें वगैरह कर रहा होता है तभी शादी उसे पूछ लेती है कि तुम्हें माइजोफोबिया के बारे में कुछ पता है। वो कहता है कि अच्छा इसके बारे में मैं चेक करके बताता हूँ। वो सर्च वगैरह करता है तो बताने लगता है कि ये लोग ऐसे लोग होते हैं जिनको अंधेरे में रहना नहीं पसंद होता और ये बिल्कुल साफ सुथरे रहते हैं, उनको साफ सुथरे खाने ही पसंद होते हैं, ये कोई भी गंदी चीज बर्दाश्त नहीं करते। उसकी ये बातें सुनकर शादी कहने लगती है कि मतलब यू हैंग काफी ज्यादा सीरियस कंडीशन में है। मुरान उसको ऐसे देखकर कहने लगता है कि तुम क्या मुंह में बड़बड़ा रही हो, आज तुम्हें क्या हो गया है। फिर शादी कहती है कि मुझे चलना होगा क्योंकि मैंने घर जाकर यू हैंग के लिए खाना भी बनाना है। मुरान ये सुन के कहने लगता है कि तुमने मुझे तो कभी अपने हाथ का खाना नहीं खिलाया और उसको तुम अपने हाथ का खाना खिलाती हो, तुम कहीं उसके साथ रिलेशन में इतना आगे तो नहीं निकल गई। वो कहने लगती है कि नहीं मैं उसको बिल्कुल भी लाइक नहीं करती, वो तो मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं था इसलिए मैं उसके साथ रह रही हूँ। और यू हैंग दिखाया जाता है जो उसकी बताई हुई बिल्डिंग के पास पहुंच जाता है। सोचने लगता है कि अब क्या मुझे बिल्डिंग के अंदर जाना चाहिए। इतने में उसको लियू यान का मैसेज आ जाता है और वो कहने लगता है कि तुमने मुझे जो नंबर दिया ना उसके बारे में मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। और दूसरी तरफ शादी दिखाई जाती है जो मुरान के साथ होती है और मुरान उसको बस स्टेशन पे छोड़ रहा होता है क्योंकि उसको उसके मैनेजर की तरफ से कॉल आ गई थी और शादी उसका फेस छुपाते हुए कहने लगती है कि तुम्हें अभी यहाँ से जाना चाहिए, लोग वरना यहाँ पर तुम्हें पहचान लेंगे। पर मुरान यहाँ से नहीं जा रहा होता, कह रहा होता है कि मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा ना। पर शादी कहती है कि मैं टैक्सी या बस पकड़ के यहाँ से चली जाऊंगी, तुम प्लीज यहाँ से चले जाओ, इससे पहले यहाँ पर तुम्हें कोई पहचान ले। और वहाँ के खड़े लोग उसको पहचान भी लेते हैं और पिक्स लेने लगते हैं। ये देखकर शादी उसको जल्दी से वहाँ से भेज देती है। उसको भेजने के बाद उस पर पीछे से गुस्सा कर रही होती है और कह रही होती है कि इसने दो बार मुझे नूडल्स के खिला दिए, इसको पता था मैंने घर जाके यूहांग के लिए खाना बनाना था और जब मेरा पेट ही फुल हो गया तो मैं यूहांग के लिए खाना क्यों बनाऊं। और यूहांग दिखाई जाता है जो उस बिल्डिंग के अंदर चला जाता है। अंदर जा ही रहा होता है तभी उसको उसकी कॉल आ जाती है दोबारा से। वो उसको कहने लगता है कि तुम पहुंच चुके हो। वो कहता है कि हाँ मैं पहुंच चुका हूँ, तुम कहाँ पर हो, तुम ये बताओ। तो वो उसको एक जगह का नंबर बता देता है, कहने लगता है कि तुम वहाँ पर पहुंचो तुम्हें खुद ही पता लग जाएगा। यूहैंग उसकी ये बात सुनकर उसकी बताई हुई जगह पे पहुंच जाता है और वो फिर से उसको कॉल करने लगता है कि अभी शॉप के अंदर भी जाओ, तुम्हें अंदर जाने पर कुछ मिल जाएगा। ये सुनकर यूहैंग वहाँ अंदर भी चला जाता है और जैसे ही अंदर जाकर देख रहा होता है कि यहाँ पर क्या मसला है, तभी उसको पीछे से आवाज आती है कि उस जगह का शटर कोई बंद कर रहा है। ये आवाज सुनकर वो जल्दी से पीछे की तरफ देखता है, सच में कोई शटर बंद कर रहा होता है तो वो जल्दी से उसको जाके पकड़ने लगता है, पर वो शटर शायद ऑटोमेटिक था तो यूहैंग के पकड़ने से भी कुछ नहीं होता, वो फिर भी बंद हो जाता है। और अंधेरा होने की वजह से फिर से यूहैंग की तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है और यहाँ तक कि वो वहीं पर गिर जाता है और एक जगह पर बैठा होता है क्योंकि उससे ना तो बोला जाता है और ना ही चला जाता है जब वो अंधेरे को देखता है। और उसको अपने बचपन का सीन याद आ रहा होता है जहाँ पर कुछ बच्चे उसको बाहर खड़े होकर कह रहे होते हैं कि तुम बहुत गंदे हो, तुम बहुत डर्टी भी हो। आगे से यूहांग कह रहा होता है कि नहीं मैं गंदा नहीं हूँ और अपने कानों पर हाथ रख लेता है और अब भी यूहैंग यही करता है, अपने कानों पर हाथ रख लेता है क्योंकि उसको अभी भी वही आवाजें दोबारा से आ रही होती हैं। और शादी दिखाई जाती है जो सोची होती है कि मैं यूहैंग को कॉल करके पूछ लेती हूँ कि उसने क्या खाना है। और वो जब यूहैंग को कॉल करते तो यूहैंग जिसकी काफी ज्यादा हालत खराब हुई होती है तो वो शादी के कॉल को अटेंड तो कर लेता है पर आगे से कुछ नहीं बोलता है। शादी खुद ही पूछी होती है कि तुमने क्या खाना है। वो आगे से कुछ बोलना चाह रहा होता है पर उससे बोला नहीं जा रहा होता। शादी उसकी ये आवाजें सुनकर समझ आती है कि फिर से ये किसी अंधेरे में है क्योंकि जब वो उसके घर पर थी तभी उसकी ऐसी आवाजें निकल रही थी अंधेरे की वजह से। और यहीं पर हमारी ये एपिसोड भी खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।